इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा अधीनस्थ बोर्ड यानी कि R S M S S B board द्वारा तीन मार्च को आयोजित होने वाले दो पेपर, एक sanganak भर्ती परीक्षा और दूसरी सी एच ओ परीक्षा। तो सी एच ओ परीक्षा के प्रवेश पत्र कब जारी होंगे और प्रवेश पत्र के साथ में और कौन से डॉक्यूमेंट आपको एग्जाम हॉल में लेके जाने हैं उसके बारे में अपडेट बता रहा हूं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको इस यूट्यूब चैनल पर इसी तरह राजस्थान एग्जाम से जुड़ी कोई भी अपडेट होगी वो सबसे पहले देखने को मिलेगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। और Telegram Group अगर अभी तक आपने हमारा ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको दोनों एग्जाम के बारे में बता देता हूं, क्योंकि एक ही दिन दोनों एग्जाम के प्रवेश पत्र जारी होंगे, सी एच ओ भर्ती परीक्षा और sanganak भर्ती परीक्षा। दोनों आप देख सकते हो, ये दोनों एग्जाम आपके 3 मार्च 2024 को आयोजित किया जाएगा। sanganak भर्ती परीक्षा है ये आपके 3 मार्च को मॉर्निंग की शिफ्ट में होगा और सी एच ओ परीक्षा आपके 3 मार्च की इवनिंग को शिफ्ट में आयोजित किया जाएगा। sanganak भर्ती परीक्षा 2 घंटे का पेपर है जो कि मॉर्निंग में 10 बजे से लेकर 12 बजे तक आयोजित होगा और सी एच ओ भर्ती परीक्षा है ये आपका 1.5 घंटे का पेपर है जो कि आफ्टरनून में 3 बजे से लेकर 4:30 बजे तक आयोजित होगा। अब इस परीक्षा के लिए admit card है वो आप देख सकते हो, स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों को अलग से प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किए जाएंगे, यानी कि आपको अलग से कोई प्रवेश पत्र नहीं दिया जाएगा। उक्त परीक्षाओं के ई प्रवेश पत्र अभ्यर्थी दिनांक 26/2/2024 यानी कि 26 फरवरी को शाम 6 बजे से प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट W W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot government dot in या फिर स्वयं की S S O I D से यथाशीघ्र डाउनलोड कर लेवे। यानी कि 26 फरवरी को शाम 6 बजे आप सी एच ओ एग्जाम दो चाहे sanganak भर्ती परीक्षा दो, कोई भी परीक्षा दो, दोनों भर्ती परीक्षाओं के लिए आपके प्रवेश पत्र जारी कर दिए जाएंगे। प्रवेश पत्र आप बोर्ड की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो और अगर आपके पास S S O I D के पासवर्ड याद है तो आप अपने S S O I D से भी प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हो। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के बाद एग्जाम हॉल में आपको किस बात की ध्यान रखना है उसके बारे में अपडेट दूंगा और आपको प्रवेश पत्र के साथ में क्या लेके जाना है उसके बारे में जानकारी दे रहा हूँ। तो देख सकते हो 4 नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है कि अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर निर्धारित परीक्षा समय से 2 घंटे पूर्व अपनी उपस्थिति देवे ताकि तलाशी के उपरांत आप समय पर परीक्षा कक्ष में परीक्षा कक्ष में नियत स्थान पर बैठ सके। परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय से 1 घंटे पूर्व तक ही परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति होगी। ठीक 1 घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र का प्रवेश द्वार बंद कर दिया जाएगा और इसके बाद किसी भी स्थिति में परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। यानी कि जैसे कि sanganak भर्ती परीक्षा आपके 10 बजे पेपर है तो 9 बजे के बाद आपको एंट्री नहीं मिलेगी और सी एच ओ पेपर आपका 3 बजे है तो 2 बजे के बाद आपको एंट्री नहीं मिलेगी, यानी कि 1 घंटे पहले ही दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा। अब बात करता हूं मैं कि प्रवेश पत्र में आपको साथ में और क्या लेके जाना है प्रवेश पत्र के साथ।
तो आप देख सकते हो परीक्षा केंद्र पर अपना प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र, एक मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र, यानी कि आपके पास एक फोटोयुक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड से पहचान सुनिश्चित की जाएगी। आधार कार्ड में जन्म तिथि का अंकन होना आवश्यक है। ध्यान रखें, प्रवेश पत्र के साथ साथ आपको आधार कार्ड लेके जाना है, ओरिजिनल लेके जाना, फोटोकॉपी नहीं लेके जानी है और उस पर जो डेट ऑफ बर्थ है वो कंप्लीट लिखी होनी चाहिए, उसमें ईयर नहीं लिखे। कोई कोई आधार कार्ड होते हैं जिसमें सीधा साल लिखा होता है, जैसे कि उन्नीस सौ बारानवे या चौरानवे, उसमें मंथ और दिन नहीं लिखा होता, लेकिन आपको मंथ और डे भी लिखा होना चाहिए, कंप्लीट डी ओ भी लिखी होनी चाहिए, मंथ डे और ईयर तीनों ये चीज़ें होनी चाहिए। विशेष परिस्थिति में ही PAN card, passport, driving licence, मतदाता पहचान पत्र में से कोई एक से मिलान किया जाएगा। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप पैन कार्ड ले जा सकते हो या पासपोर्ट ले जा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हो, मतदाता पहचान पत्र भी ले जा सकते हो, इनमें से कोई भी एक चल जाएगा। आगे लिखा हुआ, उपस्थिति पत्र पर चस्पा करने हेतु ढाई सेंटीमीटर इंटू ढाई सेंटीमीटर साइज का स्वयं का नवीनतम रंगीन मूल फोटो जो कि एक माह से अधिक पुराना ना हो लेके जाना है, यानी कि आपको एक अपना फोटो भी साथ में लेके जाना और वो फोटो आपका एक मंथ से पुराना नहीं होना चाहिए। नीले रंग की स्याही का एक पारदर्शी बॉल पेन भी साथ लेकर आपको जाना है, यानी कि आप जो बॉल पेन लेके जा रहे हो उसमें आपकी सही सामने दिखाई देनी चाहिए, पारदर्शी होनी चाहिए। इसके अलावा कोई अन्य सामग्री परीक्षा केंद्र पर लेकर आपको नहीं जाना है। तो ये था आपका कि भाई प्रवेश पत्र के साथ में क्या लेके जाना है और प्रवेश पत्र कब जारी होंगे सी एच ओ भर्ती परीक्षा में, उसके बारे में अपडेट थी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।